आइनली मैं अपने आयोध्या वाले पार्टनर से मिल गई हूँ बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों हमको राम मंदिर आयोध्या पैदल यात्रा करना राम जी के दर्शन के लिए दोस्तों आयोप आप सभी अच्छे होएंगे मैं भी मस्त हूँ तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते आज से लगबग 10 महीने पहले 22 जनुवरी को राम मंदिर का प्रांट पतिष्ठान ता जिसमें की काफी ज्यादा लोग राम मंदिर के दर जमा हुए थे और पूरे भारत में राम नाम का माहौल च्छा गया था और उस समय आप जानते रहेंगे मैंने भी मुंबई तो आयोध्या राम मंदिर की पैदा ल्यात्रा की जिसमें की हम तीन दोस्त निकले थे मैं बिनित पंडे मेरा नाम और राज सर्मा और शबनमसिक और उस समय जानते रहेंगे हर जगे न्यूज में हर तरफ बहुत ही तेजी से न्यूज वायरा रहा था कि एक मुसल्मान लड़की मुंबई से निकले आयोध्या राम मंदिर क आयोध्या की जो भी बीच बातचीत होई वह यादे ताजा होने वाली है तो हम उनसे मिलने वाले मिलने के बाद देखते क्या बातचीत या जो वीडियो को पूरा लाशा तक देखना आपको काफी ज्यादा मजाएगा दोस्तों फाइनली मैं अपने इस्वेंड से मिल चु मैं अपने आयोद्या वाले पाटनर से मिल गई बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों क्योंकि अभी मैं सही बोलू ना हमने इसी मंत में प्लैनिंग प्लोटिंग किया था हमको राम मंदिर आयोद्या पैदल यात्रा करना राम जी के दर्शन के लिए तो मैं बहुत ही जादा सबसे पहले हम लग जाते उस जगे पे जहां पर हमने प्लैनिंग किया था क्या पीते हुए क्या खाते हुए आप लगों को बताती हूं आप एक्साइटेड हो जरूर हम तो एक्साइटेड है तो चलिए चलते है दोस्तों फाइनली अभी हम गन्ये का जूस पीके हम आ चुके उस जगे पे जहां से कि हमने अध्याहत्रा की प्लानिंग प्लोटिंग की थी और जैसा कि आप जानते कि मेरे जो फर्स्ट यात्रा थी 2022 में मैं मुंबई टू गोवा गया ता जो साथ दिन की यात्रा थी 600 किलो मेंटर की साइकिल से मैं गया था बाकि उसके बाद मैंने सेकेंड यात्रा योध्या की पैदल की थी शबनाम के साथ तो शबनाम और मेरी कै से दोस्ती हुई इसके बारे में शबनम आपको बताएगे देखिए दोस्तों हम लोगे ना बहुत ज्यादा एक्साइटेड है पताए क्यों क्योंकि पिछले साल 2023 में अमने यात्रा शुरू की नहीं चोबिस नहीं तेइस में राई नवेंबर डिसेंबर था ना उस टाइम प मुझे बहुत बुरा लगा कि भाई हमने सारी चीजें प्लाइनिंग प्लोटिंग की सब कुछ किया मैं इतनी कुछ थी और एंड मोमेंट में अपने मना कर दिया फिर मैंने अपने दोस्ते बात किया तो उन्हों ने मुझे इसका कॉंटेक्ट दिया किया यार यह बंदा न बहुत हैवी कटेंग से कटेंग मैं बोल सकती हूं तो इसने वह पार कर लिया तो फिर मैंने से बात किया इस मेरे दोस्ते इससे मिलाया इसके इसने अपने दोस्ते मिलाया तो हम तीन लोग हो गए तीनों ने प्लैनिंग प्लोटिंग की कि भाई रामलला जी के दर्शन करन तो हमने बोला ठीक है बाई चलेंगे मज़ा आएगा और हमने एक डेट कर लिया कि 22 तारीक को हम निकलेंगे 22 डिसेंबर को और 22 डिसेंबर के 21 डिसेंबर के दिन तो में पूरी रात नहीं सोई भाई एकसाइटमेंट में तयारी पहले से फुल करके रखे हुए थे बस यह था कि इती उत्सुकता थी मन्वे कि भाई 5-5 बजे मिलना था हुए सारी चीजे करनी थी तो 5-5 बजे में 5-5 बजे तक में को नहीं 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 फिर हम मिले और सबसे पहले हमने अपना बोरिया भी स्तरह भाता जो क्या अरेडी बांदा हुआता बस राम जी के जजंडे होते हैं और बैनर था यह इसके पास था इसके पास था तो में को घर से यह लाने का मौका नहीं मिला मैं अपने स्कूर्टी से एक जगा पर हम गए यह मिला मैं मिली मेरे इनके दोस्त मिले हम तीनों गए सबसे पहले कहीं गए होंगे बिना खाए पिए गए होंगे तो हम गएते एक मंदिर में जो कि हनुमान जी का मंदिर था वहां पर हमने अपने पूरा बैग बांदा हर चीज बांदा हर हम लोग श्री राम जी का नाम लेकर निकल पड़े भाई सब निकलते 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 हमने तीन से चार किलोमेटर पैदल चल लिए बिल्कुल थका नी क्योंकि एक्साइपमेंट में थे नाम लोग खाए पीए नहीं कुछ और सुबे का समय तर 7-8 बजरा था जब तक सारी दुकाने कैच पेले चाई पीने घये चाय पिए बिंचेट खाए भात वाती चीजेश फिर में पीते पीते पिते पीतेशा काई असे रास्ते हो बताओ आप लोगों कोई दलना बताती को यह दिख रहा है Пीछे मेरे केवल खेत खेत-खेत खेत यहां पर भी खेत-खेत-खेत-खेत य यहां पर रोड है इसी रोड से जा रहे थे और यह ऐसे खित ऐसे रास्ते से हम लोग गुजरे थे पता है अपको और दूर दूर तक कुछ खाना नहीं पीना नहीं कुछ नहीं वीडियो का तो तुम छोड़ी दो और ऐसा नहीं है कि भाई लोगों ने help नहीं की रास्ते में लोगों ने मदद भी की थी लोग लोगों ने मतलब मुझे यह या था कि एक व्यक्ति थे जो बाइक से जा रहे थे वो आरिसस के थे उन्होंने देखा कि हम राम मंदिर पैदल यात्रा कर रहे हैं उन्होंने हमें 500 रुपीस दिया हम लोग रस्ते में तीन लोग थे खापी कि हमने अपनी आत्रा को वहीं रोग दी और हम वहीं पर टेंट ऐसी जगा थी कुछ ऐसा जगे पर टेंट वेंट बांद के बढ़िया से सो गए और अर्ली मॉर्निंग उठके फिर हमने किता इंजॉई किया ना इंजॉई मतलब कैसे इंजॉई के पते हैं एक दम टेंट व में उठते हैं हम लोग फिर बहुत सारी शीजे की फिर वहां पर हमने ग्रीन टी पिया फिर भी कुछ खाने पिले के लिए नहीं ता राम जी का नाम लेकर निगल पड़े फिर वीडियो शूट किया हमने कौन सा वीडियो था बताती हूं पकड़ ऐसे में बताती हूं इस त मेरा नाम है शबनम शेक में एक भारती सनातनी मुसल्मान हूं मैं मुंबई से आयोध्या पैदल यात्रा कर रही हूं राम जी के दर्शन के लिए यह वीडियो थी और यह ट्रिक मैं नहीं लगाया था पर पता नहीं था कि यह वायरल हो जाएगा यह मतलब यह था कि हाँ व यह वायरल हो गई से यह टाई लगाए यह जाएगा यह पने बिचानी में हुगा यह भाने वह दूश की यह पता हैँ है को हो एक तर दो काफी अच्छा रही बस यहा है कि पहले तो यह बता कि जर जो थी हमारी वो जर्नी में जो यात्रा कर रहे तो यात्रा में क्या-क्या चीज आपको अनुबहो करने के लिए मिला तू भी तो था तू बता ना वेरा से पूछ रहें ए रिपोर्टर पागल है तो यह तो था यह नहीं मेरे से अनुबहो पूछ रहा है तो हमको इतना नहीं पता था कि पुलिस प्रोटेक्शन या गवर्मेंट से कोई सिक्यूरिटी मिलेगी, अभी हम दो दिन तो टेंट में रहे, तिसरे दिन अचानक पुलिस का कॉल आया, अब उस पे बातचीत हुई, फिर उसके बाद गवर्मेंट सिक्यूरिटी मिलेगे, अ कि हम अपने मन से कर आए थैन कहा रहे थैं ना खान पीड हमारे मन से हो रहा था ना रहना हमारे मन chamber यह पुछ कर रहा हूं अगर वहीं हम ऐसे अपने में दोस्त जा रहते, तो हमारा जब भी मन करता था हम रूख जाते described, तो अब ऐसा हो था कि पुलिस पुलिस स्आलों का कि हम लोग अराम करने बैठते थे वो गाड़ी में रहते थे फिर पाँच मिट तक वेट करते थे दस मिट तक वेट करते थे फिर बाहर आके बोलने लग जाते थे तरे मैडम क्या चलो ना थोड़ा हम लोगों को भी घर जाने का ड्यूटी है ये बच्चे तो मतलब यह होता अगले वीडियो में बताएंगे तो आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो तो लाइक कमेंट शेर सब्सक्राइब जरूर कीजिए इसको सपोर्ट कीजिए आने वाले टाइम में धेर सारी यात्रा की वीडियो दालेंगे और हो सके तो अगले यात्रा पर कहीं जाना होगा तो वह भी हम शेर करेंगे अपने लोगों से वाई जैश्री राम जैश्री याऊ ड्सक्राइब झाम में जरुटाजब जला होगा दू दू पन्मरी